क्या दोस्ती सिर्फ इंसानों के बीच ही हो सकती है? शायद नहीं। सच्ची दोस्ती की कोई सीमा नहीं होती, ना उम्र की, ना जाती की, और ना ही प्रजाती की। ऐसी ही एक दिल को छूने वाली कहानी है राहुल और एक भूखे कुत्ते की, जिनके बीच बना बंधन दिखाता है कि प्यार और अपना पन जीवन की सबसे बड़ी ताकत होते हैं। ये कहानी सिर्फ दोस्ती की नहीं है, बलकि त्याग, वफादारी और एक ऐसे रिष्टे की है जो जीवन के अंत तक कायम रहा। आईए जानते हैं कैसे राहुल और उसके प्यारे साथी कुत्ते ने हमें सच्ची दोस्ती का अनमोल पाठ सिखाया। राहुल नाम का एक छोटा लड़का रोज स्कूल से लोटते समय एक भूखा भटकता हुआ कुत्ता देखता था। कुत्ता अकसर लोगों के पास जाकर मदद की उमीद में अपनी पूँच हिलाता। लेकिन उसे हर बार निराशा ही हाथ लगती थी। कोई उसे डांट कर भगा देता तो कोई उसे देखे बिना आगे बढ़ जाता। एक दिन राहुल ने सोचा अगर कोई इसकी मदद नहीं कर रहा तो क्यों ना मैं ही कुछ करूँ। उस दिन उसने अपने टिफिन से बचा हुआ खाना कुत्ते को दे दिया। कुत्ता पहले थोड़ा सहमा लेकिन फिर भूक के आगे जुकते हुए उसने खाना खा लिया। उसकी आँखों में राहुल के लिए अनकही कृतजता थी इस दिन के बाद राहुल और कुत्ते के बीच एक अनोखा रिष्टा बन गया। राहुल रोज उसके लिए खाना लाता और कुत्ता हमेशा गली के कोने पर उसका इंतजार करता। दोनों के बीच बिना बोले ही दोस्ती पनब गई थी। कुछ महीने ऐसे ही बीट गए। ए सका। हाथसे में राहुल की मौके पर ही मौत हो गई। कुत्ते ने देखा लेकिन कुछ कर नहीं सका। वो अपने दोस्त को खो चुका था। राहुल के जाने के बाद कुत्ता उसी जगह पर रोज बैठा रहता जहां वह पहले राहुल का इंतजार करता था। वो दिन रात वहीं रहता, ना खाना खाता, ना पानी पीता, आस-पास के लोग उसे खाना देने की कोशिश करते, लेकिन उसने कुछ भी लेना बंद कर दिया था, उसकी आँखों में एक गहरी उदासी थी, मानो वह अपने दोस्त की वापसी का इंतजार कर रहा हूँ, दिन बीटते गए और धीरे-धीरे कुट्टे की हालत बिगडने लगी, वह कमजोर हो गया था, उसकी आँखों की चमक भी गायब हो चुकी थी, आखिरकार एक दिन वह कुट्टा उसी जगह पर लेटा रहा, जहां वह राहुल के साथ खेलता था, और उस दिन उसने भी इस दुनिया को अलव पूर्ण हो सकते हैं, उनके रिष्टे ने साबित कर दिया कि सच्चा प्यार और दोस्ती किसी भी बाधा से परे होते हैं, चाहे वह जीवन हो या मृत्यू, अगर आपको यह कहानी दिल को छू गई, तो हमेशा याद रखें, जो प्यार और अपनापन हम दूसरों को देते हैं, वह कभी ना कभी किसी ना किसी रूप में वापस आता है,